सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम शराब की आदत को छुड़वाने वाली एक ऐसी टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसको लेने पर ना तो उल्टियां होती है ना ही चक्कर आता है, फिर भी व्यक्ति शराब पीना छोड़ देता है। टेबलेट का नाम है naltrexone टेबलेट। हम जानेंगे यह दवा क्या है, किस तरह से कार्य करती है, किस तरह से शराब छोड़ने में मदद करती है, शराब के अलावा कौन से नशे को छुड़वा सकती है, इसको लेने पर क्या-क्या साइड इफेक्ट होते हैं, यह असर करने में कितना समय लगाती है और वे कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें यह टेबलेट नहीं दी जा सकती। तो यह सभी बातें जानने के लिए वीडियो पर अंत तक बने रहें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। naltrexone एक एंटीडोट ग्रुप की opioid रिसेप्टर एंटागोनिस्ट दवा है जो opioid रिसेप्टर के कार्य को ब्लॉक करती है और यह रिसेप्टर मस्तिष्क, स्पाइनल कॉर्ड तथा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में पाए जाते हैं। यह दवा टेबलेट तथा इंजेक्शन दोनों ही प्रिपरेशन में बनाई जाती है, जिन्हें आवश्यकता के अनुसार प्रयोग लाया जाता है। कब किसे दिया जाता है इसे हम आगे जानेंगे। अभी हम जान लेते हैं यह दवा क्या नाम से मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है तथा यह कितनी स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। तो यह टेबलेट 25 मिलीग्राम तथा 50 मिलीग्राम की अलग-अलग स्ट्रेंथ में बनाई जाती है और यह naltima tablet, nodict tablet, Nelcon tablet आदि नाम से मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाती है। और यह नाम हो सकता है आपके एरिया में कोई अलग हो, अगर उस टेबलेट का कॉम्पोजिशन naltrexone hydrochloride हो तो उसे आप ले सकते हैं। अब जान लेते हैं इस दवा के यूजेज के बारे में कि किन-किन स्थितियों में इस दवा का प्रयोग लिया जाता है। तो इस दवा का प्रयोग मुख्य रूप से एडिक्शन को छुड़वाने के लिए लिया जाता है, जिसमें अल्कोहल एडिक्शन, शराब का नशा प्रमुख है। जब व्यक्ति शराब पीता है तो मस्तिष्क में डोपामिन नाम का एक सब्सटेंस रिलीज होता है, जिससे कि मरीज को आनंद की अनुभूति होती है। लेकिन जब यह naltrexone दवा मरीज में दी जाती है तो यह दवा डोपामिन की रिलीज को कम कर देता है, जिस कारण से मरीज को शराब पीने के बाद भी मजा नहीं आता और आदमी धीरे-धीरे शराब को छोड़ देता है। इसके अलावा यह दवा अफीम तथा हेरोइन के नशे को छुड़वाने में भी मददगार है, लेकिन अफीम का नशा छुड़वाते समय इस दवा की टेबलेट का प्रयोग नहीं लिया जाता। उस समय इस दवा के इंजेक्शन का प्रयोग लिया जाएगा और वह भी एक्सटेंडेड रिलीज प्रिपरेशन में, जिसे I am root द्वारा लगाया जाता है और महीने में एक बार इसे दिया जाता है, जो डॉक्टर के सुपरविजन में तथा बॉडी को डिटॉक्सीफाई करने के बाद ही लगाया जाएगा।
इस टेबलेट के लिए एक और प्रयोग बताया जाता है और वो बहुत ही पॉपुलर है कि यह दवा मोटापे को कम करने के लिए भी प्रयोग ली जाती है, वजन को यह कम कर सकती है। लेकिन इस समय यह दवा सिर्फ अकेली naltrexone के रूप में नहीं दी जाती। इस समय naltrexone के साथ में बुप्रोपियोन कॉम्बिनेशन में टेबलेट दी जाएगी या दोनों ही दवाओं को अलग-अलग एक साथ में लेने के लिए दिया जाएगा। तो ध्यान रखें, अकेली naltrexone दवा वजन को कम नहीं करती है, अगर उसके साथ में बुप्रोपियन देते हैं तभी यह वजन को कम करेगी। यह टेबलेट या इंजेक्शन देते समय कुछ सावधानियां रखी जाती है, उन्हें भी हम जान लेते हैं। सावधानियां जैसे कि वे मरीज जिनको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, लीवर से जुड़ी हुई बीमारी है, लीवर फेलियर हो गया है, किडनी डिजीज है, कोई महिला है जो प्रेग्नेंट है या प्रेगनेंसी की प्लानिंग कर रही है, हीमोफीलिया का मरीज है या अन्य किसी प्रकार का ब्लड डिसऑर्डर उस मरीज को है, तो इन सब में यह दवा बिल्कुल नहीं दी जाती। यह बात आप विशेष तौर से ध्यान रखें, यदि किसी प्रकार की समस्या आपको है या कोई प्रकार की टेबलेट आपको पहले से चल रही है तो उसके बारे में आप डॉक्टर को ज़रूर से सूचित करें, जिससे कि आवश्यक इलाज आपको दिया जा सके। अब जान लेते हैं इस दवा के क्या-क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो जो सामान्य साइड इफेक्ट है उसमें मरीज को उल्टी होना, उल्टी जैसा लगना, पाचन क्रिया का कम हो जाना, हड्डी जोड़ में दर्द होना, मांसपेशियों में मरोड़ आना, सिर दर्द होना, चक्कर आना, नींद नहीं आना, दांतों में दर्द होना, नाक बंद हो जाना, छींक आना, उदासी महसूस करना, गले में दर्द होना, इस तरह के कुछ साइड इफेक्ट दिखाई देते हैं। अगर इनमें से किसी भी प्रकार के इफेक्ट आपको मिले, इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले, तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें। अब वीडियो क्लास में जान लेते हैं इस दवा को कितनी मात्रा में डॉक्टर द्वारा मरीज में दिया जाता है। तो सबसे पहले तो एक बात ध्यान रखें, यह दवा मरीज को डिटॉक्सिफिकेशन प्रक्रिया के बाद ही दी जाती है, साथ ही उस मरीज में ही दी जाती है जो अभी करंट में हाल ही में नशा कर रहा है। कितनी मात्रा में इसे दिया जाता है? तो शुरुआती समय में इसे 25 मिलीग्राम की टेबलेट दिन में एक बार या दिन में दो बार आवश्यकता होने के अनुसार दी जाती है। और मेंटेन थेरेपी के रूप में अगर कोई प्रकार के साइड इफेक्ट नहीं दिखते हैं तो 25 मिलीग्राम से लगाकर 50 मिलीग्राम की टेबलेट मरीज की आवश्यकता के अनुसार सुबह शाम या दिन में एक बार दी जाती है। इसे कम से कम 16 हफ्ते लेना होता है, मतलब 4 महीने तक दिया जाता है। और यह दवा अपना असर बताने में कुछ हफ्ते लगा देती है, तुरंत ही अपना असर नहीं बताती। और अगर अफीम या हेरोइन का नशा मरीज छोड़ रहा है तो उस समय बॉडी के डिटॉक्सिफिकेशन के बाद ही इसके इंजेक्शन का प्रयोग किया जाता है, जिसे महीने में एक बार I am root द्वारा लगाया जाता है। और चाहे आप टेबलेट ले रहे हो या इंजेक्शन का प्रयोग कर रहे हो, यह सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के सुपरविजन में तथा डॉक्टर की एडवाइस पर ही प्रयोग किया जाता है।
इस दवा का प्रयोग आप मन से नहीं करें, बहुत ही पावरफुल दवा है, घातक परिणाम देखने के लिए मरीज को मिल सकते हैं। इस दवा के टेबलेट तथा इंजेक्शन का प्रयोग कुछ दवाओं के साथ नहीं किया जाता, उसमें ये इंटरेक्ट कर सकते हैं, जिन्हें आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यह दवाइयाँ अगर मरीज को चल रही है तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर से सूचित करें, जिससे कि जो आवश्यक दवाइयाँ हैं वही उन्हें दी जा सके, क्योंकि यह दवाइयाँ तथा यह टेबलेट एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर देती है, जिससे कि मरीज को वांछित रिजल्ट नहीं मिलता। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने शराब छोड़ने में सहायक एक टेबलेट के बारे में जाना, जिसका नाम है naltrexone टेबलेट। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसे ही दवाओं से जुड़े हुए महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पर अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।